फिल्म इंडेस्ट्री को लगाता दूसरे दिन एक और बड़ा जटका लगा है बिद्भार को इर्फान खान के जाने का गम अभी खत्म ही नहीं हुआ था कि गुरुवार को एक और दिग्ग जर्विदा कह गए रिशी कपूर ने गुरुवार को मुंबई के अस्पिताल में अंतिम सास ली बॉलिवुड के कई अभी नीता देश की नीता समेत कई बड़ी हस्तिया और श्रधांजरी दे रहे हैं रिशी कपूर के एंसर से पेड़ित थे और गुरुवार को मुंबई की अस्पिताल में 16 साल की उम्र में उनका निधन हुआ रिशी कपूर ने बॉलिवुड में अपनी शुरुवात 1970 की फिल्म मेरा नाम जोकर से की जिसने उन्होंने अभी नहीं किया और निर्देशन पिता राज कपूर ने किया रिशी कपूर तब 18 साल के थे और उन्होंने फिल्म में अपने पिता के प्रतिष्ठत किरदार राजू दकलाउन का छोटा रूप निभाया युबा राजू के रूप में रिशी कपूर ने सिमी गेरवाल वारा अभिनित अपनी शिक्षिक मैरी की भूमी का निभाई और उनकी अभिने को फिल्म के साथ बहुत खास माना जाता है जो कि बॉक्स ओफिस पर रिलीज होने के बाद भी सफल रही राज कपूर ने खुद मेरा नाम जोकर को अपनी फिल्म के पसंदिदा भाग में से एक बताया है हाल ही में कपूर और संस जो 2016 में आये रिशी कपूर की एक नविंतन फिल्म है जिसमें उन्होंने एक कालपनिक कपूर परिवार के सबसे बड़े सदस्य का अभीने किया है मेरा नाम जोकर और कपूर इन संस के बीच बहुत सारी फिल्में बनी हुई रिशी कपूर को बॉबी, रफू चकर, अमर अकबर एंथनी, दोसरा आममी, सागर करज, चांदनी, दामिनी, बिजली और याराना जैसे फिल्मों के लिए सरहा गया एक बार फिर उन्हें स्टूडेंट आफ दी यर, अगनी पद, आल इस वेल, और सनमरी जैसी हाँ ही में फिल्मों में देखा गया कपूर परिवार की एक संयूक्त फिल्म जो 2013 में आय थी, उसका नाम बेशिरम था, उसमें कपूर परिवार में पतनी, नीदू, पुत्र रनभीर और रिशी कपूर ने एक साथ काम किया था रिशी कपूर के दोस्ते रिष्टदार उस सुपस्चार अमिता बच्चनी गुरुवार को त्वीट कर रिशी कपूर के नेधन की जानकाली दी, उन्होंने लिखा वो गया, रिशी कपूर गय, अभी उनका नेधन हुआ, मैं तूट क्या रिशी कपूर को बुधार को उनके परिवार ने एचेन रिलाइंस अस्पिताल में भर्दी कराया था बॉलिवुड के सबसे बड़े परिवार कपूर खांदान के चिराग रिशी कपूर ने अपने परिवार की रहा पर चलकर फिल्मों में किसमत आ जुए 1977 में फिल्म बॉबी के साथ उन्होंने बॉलिवुड में डेब्यू किया और तब से लेकर आज तक वो हर किसी के दिलों पर राज कर रहे थी हड़ा कि 1970 में राज कपूर की ही फिल्म मेरा नाम जोकर में रिशी कपूर एक बाल कलाकार की भूमिका में नजर आ चुकी थी से गहरा सदमा लगा है वो शांदार अभीनेता और इंसान थे देश के उपराश्पदी वेंके नाइडियू ने ट्वीट लिखकर फिल्म अभीनेता रिशी कपूर के निधन से काफी दुखी हूं उनके जाने से देश ने एक भहतरीन अभीनेता खूरिया कॉंग्रिस नेदा रहूल गांधी ने भी रिशी कपूर के निधन पर दुख व्यक्ति किया रहूल गांधी ने लिखा कि ये हपता भारती सिनमा के लिए काफी दुख देने वाला है एक और लेजेंड रिशी कपूर आज हमारे बीच से चले गया एक शांदार अभीनेता जो हर जनरेशन के लिए प्रेना दाई थी बॉलिवट के सुपस चार अक्षर कमार ने ट्वीट कर लिखा कि ऐसा लगता है कि हमें बुरे सपने के बीच में है रिशी कपूर के जाने के बाद बड़ा जटका लगा है ये दिल तोडने वाला है वो महान थे एक शांदार दो अनुस्ट्री के लिए बहुत बड़ा जटका है सब्सक्राइब आर चैनल एंड प्रेस दे बैल आइकन फॉर मोर अपडेट्स